ओम शांति। आज 4 मार्च 2022। आज की साकार मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं अभूल बनने का। मनुष्य अपने जीवन में छोटी बड़ी गलतियां करता रहता है और वो भूलें जो करता है और बार बार दोहराता है तो वो उसकी आदत बन जाती है। कई बार मनुष्य अपनी भूलों को इग्नोर करके कहता कि मनुष्य गलतियों का पुतला है, लेकिन ये कहकर वो अपनी कर्म के फल से छूट नहीं सकता। अगर गलती को रियलाइज़ करके परिवर्तन नहीं करते हैं तो वो पक्की आदत बन जाती है और उसे मिटाना बहुत मुश्किल होता है। Aaj ki Murli में बाबा ने अटेंशन खिंचवाया है चोरी की आदत पर। चोरी केवल धन की नहीं होती है, तन, मन या धन के द्वारा कोई भी गलती होती है, कोई भी चोरी करते हैं, उसे छिपाना और उसको छिपाने की कोशिश करना भी चोरी है। इसीलिए मनुष्य जो होता है, कई बार ऐसी कोई भी चोरी होती है, तन से, मन से या धन से कोई गलती होती है, उसे वो छुपाता है। उसका कारण होता है कि उसे मन में ये लगता है कि उसके मान की हानि होगी या उसे दंड प्राप्त होगा, इसीलिए वो अपनी बातों को छिपाते हैं। लेकिन छिपा कर भी जो परम पिता परमात्मा या धर्मराज है, उसकी आंखों से तो वो गलती छिप नहीं सकती है और कर्म का फल तो अवश्य मिलना ही है। इसीलिए कभी भी छोटी या बड़ी गलती होती है, उसको छिपाने के बदले सही जगह पर बताकर उसे रियलाइज़ करके परिवर्तन करना है। जितना हम परिवर्तन करते हैं तो वो हमारे अंदर शक्ति आती जाती है और हम अपने आदतों को सुधार सकते हैं। इसलिए कोई भी ऐसी आदत अगर है अंदर में तो उसे परिवर्तन करें, रियलाइज़ करके योग की शक्ति से और बड़ों के हमें जो गाइडेंस मिलती है उसके आधार से उसे परिवर्तन करें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।